Hi guys what's up welcome back to another video on Gamer Update official YouTube channel. इस आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि हमारे Indian bike driving 3D game का न्यू अपडेट कब आएगा और आप लोग अपने न्यू अपडेट को कितने टाइम पे अपडेट कर पाओगे, उसके बारे में आपको इस वीडियो में पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। और साथ में आप लोगों को बताने वाले हैं कि हमारे गेम के न्यू अपडेट में आपको न्यू क्या क्या चीज़ देखने को मिलेगा, उसकी लिस्ट आपको पहले दिखा देते हैं कि इस अपडेट में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। उसके बाद फिर आप लोगों को उन सभी का चीट कोड भी बताएंगे, यानी कि जितने भी न्यू अपडेट के चीट कोड हैं वो सारे चीट कोड आपको बताएंगे। और साथ में आपको बताएंगे कि हमारे Indian bike driving 3D game का न्यू अपडेट आपको कितने टाइम देखने को मिलेगा, उसके बारे में आज के इस वीडियो में आपको पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। और आज के इस वीडियो में आपको न्यू गेम प्ले भी देखने को मिल जाएगा। जैसा कि मैंने आपको कल बताया था कल के वीडियो में कि न्यू गेम प्ले आज देखने को मिल जाएगा, तो आज के इस वीडियो में आपको न्यू गेम प्ले देखने को मिलेगा। और साथ में आपको ये भी पता चलेगा कि आप लोग अपने गेम को कितने टाइम अपडेट कर पाओगे और क्या-क्या न्यू अपडेट में आपको देखने को मिलेगा, उसके बारे में बात कर लेते हैं। उससे पहले गाइस आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सिलेक्ट कर लें। एंड गाइस आप लोग हमसे बात करना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, user name Mohit gamer one point zero. आप लोग इंस्टाग्राम पर हमको फॉलो करने के बाद कोई भी मैसेज करेंगे तो आपके मैसेज का रिप्लाई हम कर देंगे। अब बात कर लेते हैं कि हमारे गेम के न्यू अपडेट में आपको न्यू क्या-क्या चीज देखने को मिलेगा, यानी कि पूरी लिस्ट आपको दिखा देते हैं और आपको बता देते हैं कि क्या-क्या देखने को मिलेगा। उसके बाद उन सभी के चीट कोड वगैरह भी आपको बताने वाले हैं। फिर आपको बताएंगे कि आप लोग अपने गेम को कितने टाइम अपडेट कर पाओगे। तो चलिए गाइस सबसे पहले आपको बता देते हैं कि हमारे गेम के न्यू अपडेट में आपको क्या-क्या चीज देखने को मिलेगा। एक तरफ से हम बात कर लेते हैं कि न्यू अपडेट में आपको क्या-क्या देखने को मिल जाएगा। तो चलिए गाइस सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं न्यू हाउस से। तो गाइस हमारे गेम में आपको ये वाला हाउस देखने को मिल जाएगा अपडेट आने के बाद। अपडेट कब आएगा उसके बारे में आपको बताएंगे। उससे पहले गाइस आपको बता दें कि हमारा जो हाउस है उसको आप लोग आरजीबी कलर में भी कर पाओगे अपने Rgs tool के अंदर जा करके। एंड गाइस आपको न्यू हाउस के ऊपर वाले फ्लोर पर देखने को मिल जाता है जिम सेंटर, लेकिन गाइस उसको आप लोग ऑन नहीं कर पाओगे क्योंकि रोहित गेम स्टूडियो को कोई बेस्ट एनिमेशन नहीं मिला। उन्होंने बोला था कि कोई अच्छा सा एनिमेशन देखने को मिल जाएगा तो जिम सेंटर को ऑन कर देंगे। तो गाइस जिम सेंटर इस अपडेट में आपको ऑन देखने को नहीं मिलेगा। और आपको हाउस के सामने स्विमिंग पूल जो देखने को मिलता है इसमें भी आप लोग स्विमिंग कर पाओगे। और गाइस आपको बता दें कि जो हमारा न्यू हाउस है उसके अंदर आपको जो फैन देखने को मिलता है उसको भी आप लोग ऑन और ऑफ कर सकते हो Rgs tool के अंदर जा करके चीट कोड लगा करके। एंड गाइस न्यू हाउस के बारे में आपको एक और इन्फॉर्मेशन दे दे तो न्यू हाउस के सामने जो आपको देखने को मिल जाता है डोर, वो ऑटोमेटिक ऑन और ऑफ होगा। जैसे जुरासिक पार्क का डोर ऑटोमेटिक ऑन और ऑफ होता है। और गाइस आपको बता दें न्यू हाउस के बारे में एक इन्फॉर्मेशन और, तो वो इन्फॉर्मेशन ये है कि आपके गेम का न्यू अपडेट आने के बाद सीधा आपका कैरेक्टर न्यू हाउस के अंदर देखने को मिलेगा। ओल्ड वाले हाउस यानी कि जो इस टाइम आपको गेम में देखने को मिलता है उसके अंदर कैरेक्टर स्पॉन नहीं होगा जब आप लोग अपने गेम को स्टार्ट करोगे। अब आपको न्यू वाले हाउस के अंदर कैरेक्टर देखने को मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि न्यू हाउस हमारा कहाँ पर देखने को आपको मिलेगा। गाइस आपको न्यू हाउस एयरपोर्ट के साइड में देखने को मिलेगा, यानी कि जो बिल्डिंग वाला हाउस है इसको रिमूव कर दिया है, उसके साइड में ऐड किया है न्यू हाउस को। अभी तो आपको देखने को नहीं मिलता, मैं आपको बताऊंगा कि कब आपको देखने को मिलेगा न्यू हाउस, कितने टाइम आप लोग अपडेट करोगे तो न्यू हाउस देखने को आपके गेम में भी मिल जाएगा। एंड गाइस अब बात कर लेते हैं जेट पैक के बारे में। गाइस आपको ये दोनों जेट पैक देखने को मिल जाएंगे, एक मिनी जेट पैक होगा, एक बड़ा जेट पैक होगा। जो मिनी जेट पैक होगा उसकी स्पीड काफी फास्ट होगी और जो बड़ा वाला जेट पैक है उसकी स्पीड स्लो होगी। लेकिन गाइस आप लोग मिनी जेट पैक के कलर को चेंज नहीं कर पाओगे और जो बड़ा वाला जेट पैक है उसके कलर को आप लोग आसानी से चेंज कर पाओगे। उसके कलर को आप लोग आरजीबी भी कर पाओगे, जिस कलर में करना चाहते हो उस कलर में भी आप लोग अपने बड़े वाले जेट पैक को कर पाओगे। और गाइस साथ में आपको न्यू अपडेट में दो कार देखने को मिलेंगी, एक तो Bolero कार है और दूसरी हमारी निसान जीटीआर कार है। तो Bolero कार पहले आप लोग देख लीजिए कि इसका इंटीरियर देखने में कैसे लगता है। इसको आप लोगों ने बाहर से देखा होगा लेकिन इसको अंदर से नहीं देखा होगा। तो चलो गाइस आप अंदर से देख लो कि कैसी हमारी Bolero कार देखने को अंदर से मिलती है, यानी कि इसका इंटीरियर आप लोग देख सकते हैं कि कितना देखने में अच्छा लगता है। और गाइस आप लोग अपनी Bolero के कलर को चेंज कर सकते हो। अब गाइस आप लोगों को दिखा देते हैं निसान जीटीआर कार को। तो गाइस ये रही हमारी निसान जीटीआर कार जो कि देखने में काफी अच्छी लगती है। और गाइस आपको न्यू अपडेट में क्या देखने को मिलेगा, तो न्यू अपडेट में आपको न्यू वेपन्स देखने को मिल जाएंगे, यानी कि वन गन भी देखने को मिल जाएगी। और साथ में आपको क्या देखने को मिलेगा, तो गाइस आपको बता दें कि न्यू अपडेट में आपको एक सुपर बाइक भी देखने को मिल जाएगी, क्योंकि पिछले कई अपडेटों से हमारे गेम में कोई भी सुपर बाइक ऐड नहीं की गई। पिछले अपडेट में एक बाइक ऐड की गई थी जिसको मैं ड्राइव कर रहा था, लेकिन सुपर बाइक नहीं ऐड की गई थी कोई भी अभी तक, तो आपको सुपर बाइक भी देखने को मिल जाएगी। अब गाइस आपको बता देते हैं कि अपडेट आपको कितने टाइम देखने को मिलेगा। तो उसको बताने से पहले गाइस आप लोगों ने जो प्यारे प्यारे मिथ कमेंट किए हैं वो सारे मिथ मैं ट्राई कर लेता हूं। उसके बाद आपको बताऊंगा कि हमारे गेम का अपडेट आपको कितने टाइम देखने को मिलेगा और न्यू अपडेट के चीट कोड क्या होने वाले हैं। तो चलिए गाइस सबसे पहले हम अपना फर्स्ट मिथ ट्राई कर लेते हैं। मिथ है अगर आप स्टिकी मैन बनोगे और वेलोसिरैप्टर के ऊपर बैठने का ऑप्शन और बम को एक्टिवेट को साथ में दबाओगे तो आप रॉकेट मैन बन जाओगे, लेकिन आप नीचे गिरेंगे और उठेंगे तो होगा मैजिक। अब इस मिथ को ट्राई करने के लिए सबसे पहले हम लगाते हैं अपने हेल्थ का चीट कोड। हमने हेल्थ का चीट कोड लगा लिया, उसके बाद कई सारे बॉम्ब को नीचे लगा लेते हैं। कई सारे बॉम्ब लगाने के बाद आप बॉम्ब के ऊपर आना, उसके बाद फिर आप लोग डायल कर लेना सुपर जंप का चीट कोड, जिसका चीट कोड था बारह पंद्रह। मैंने डायल करके सुपर जंप लगा लिया है अपने कैरेक्टर के ऊपर बहुत सारे बम। उसके बाद फिर हम अपने स्पॉन करा लेते हैं छोटे वाले डायनासोर को, जिसका चीट कोड है पचास पचास। डायनासोर हमारे सामने आ चुका है। उसके बाद भाई ने मिथ में बताया कि बम को भी साथ में एक्टिवेट करना और अपने डायनासोर के ऊपर भी साथ में बैठना। वैसे ही हमने किया, हमारा कैरेक्टर डायनासोर के ऊपर बैठने जा रहा था, लेकिन हमने बम को एक्टिवेट कर दिया तो हमारा कैरेक्टर रॉकेट लॉन्चर की तरह, यानी जैसे रॉकेट से बम को लॉन्च किया जाता है तो काफी दूर जाके गिरता है, उसी तरह हमारा कैरेक्टर उड़ चुका है। अब देखना यह है कि ये कहाँ पर गिरता है। एक बार मैंने ट्राई किया तो ये वाइड में चला गया था, जिसकी वजह से मिथ खराब हो गया था। तो दोबारा हमने अपने घर के पास इसको ट्राई किया और नीचे जाकर हमारा कैरेक्टर अब गिर चुका है। अब देखना यह है कि मैजिक क्या होता है। भाई ने बोला था नीचे गिरेगा तब मैजिक होगा, जब वो बैठने को करेगा। तो गाइस कैरेक्टर हमारा गिर के रुक चुका है और देख सकते हैं गाइस कि कैरेक्टर गायब हो चुका है और यही मैजिक होना था। कंट्रोलर सारे आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन एक भी वर्क नहीं कर रहे हैं। तो ये मिथ पूरी तरह से कंफर्म है। नेक्स्ट मिथ है, अगर आप एक बाइक को स्पॉन करके बाइक के ऊपर तीन डायनासोर को स्पॉन करवाओगे और बाइक पे बैठ के कैरेक्टर के गायब होने के बाद डायनासोर के पास बाइक ले जाकर बाइक से उतरने वाले ऑप्शन पर क्लिक करके बाइक के पास जाओगे तो होगा मैजिक। अब इस मिथ को ट्राई करने के लिए सबसे पहले हम एक बाइक को स्पॉन करा लेते हैं। तो हमने एक बाइक को स्पॉन करा लिया, उसके बाद इसके ऊपर तीन डायनासोर को स्पॉन कराना है छोटे वाले को। तो हमने तीन डायनासोर को स्पॉन करा लेते हैं। तो तीन को मैंने स्पॉन करा लिया, आप लोग देख सकते हैं कि तीन डायनासोर को मैंने स्पॉन करा रखा है। अब गाइस बाइक के ऊपर लेते हैं जाकर के हम इंटर। तो हमने बाइक के ऊपर जाकर के इंटर ले लिया और फिर भाई ने बोला है मिथ में कि कैरेक्टर के गायब होने का इंतजार करना। तो कैरेक्टर हमारा नीचे जा चुका है और बाइक हमारी ऐसे ही बची है बिना कैरेक्टर के। फिर भाई ने मिथ में आगे बताया है कि आपको डायनासोर के पास जाना है, यानी कि डायनासोर के पास जाने के बाद फिर आपको बाइक से एग्जिट लेना है। तो डायनासोर के पास हम जाते हैं और यहाँ पर जाने के बाद हम लेते हैं एग्जिट, थोड़ा सा और पास में चले जाते हैं। तो हम आ चुके हैं एकदम पास में। उसके बाद हमने लिया एग्जिट, हमारा कैरेक्टर नीचे से ऊपर आ गया। उसके बाद भाई ने फिर बोला है कि जब ऊपर आ जाना उसके बाद बाइक के पास जाना, फिर होगा मैजिक। तो गाइस मैं बाइक के पास जैसे ही गया, आप देख सकते हैं कि हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं, फिर भी हमारा जो कैरेक्टर है वो बाइक के साथ अपने आप इधर से उधर मूव कर रहा है, जिधर को हमारी बाइक जा रही है उधर को जा रहा है सरकते हुए। तो गाइस ये मिथ भी पूरी तरह से कंफर्म है। नेक्स्ट मिथ है भाई हेलीकॉप्टर स्पॉन कराओ, फिर ग्यारह बीस डायल करो, फिर इंटर दबाव देना, फिर कोई भी कार स्पॉन करा लेना, फिर कैरेक्टर पीछे वाली सीट पर बैठ जाएगा। अब इस मिथ को ट्राई करने के लिए हमने हेलीकॉप्टर को स्पॉन करा रखा था। उसके बाद फिर ग्यारह बीस को डायल करते ही अपने हेलीकॉप्टर पे इंटर लेना है भाई के मिथ के अनुसार। तो हमने ग्यारह बीस डायल किया और अपने हेलीकॉप्टर के ऊपर इंटर ले लिया, उसको भी साथ में ही डायल किया। हमारा कैरेक्टर पहले की तरह ऊपर गया, जैसे कि हमारा कैरेक्टर जब आप लोग स्काई फॉल का चीट कोड लगाते हो तो ऊपर जाता है, उसी तरह पहले की तरह ऊपर गया। उसके बाद फिर नीचे आया, फिर ऐसा लगा कि इसने हेलीकॉप्टर का गेट ओपन किया, फिर बैठ गया। उसके बाद फिर हमें स्पॉन करानी है एक कार को, जैसा मिथ में भाई ने बताया। तो हमने एक कार को स्पॉन करा लिया। उसके बाद फिर वो पीछे वाली गाड़ी की सीट पर बैठ जाएगा, ऐसा मिथ में बताया। तो हाँ भाई आप बैठ सकते हैं, लेकिन आप अपनी कार को ड्राइव नहीं कर पाओगे। तो ये मिथ पूरी तरह से कंफर्म है, क्योंकि आप अपनी कार में चाहे जिस सीट पे बैठ सकते हैं इस ग्लिच को करने के बाद। तो गाइस आज के इस वीडियो में हमने इतने ही मिथ ट्राई किए। आप लोग अपने मिथ इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, आप सभी के मिथ मैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करूंगा। और जिसके मिथ मैं आज नहीं ट्राई कर पाया इस वीडियो में, उसके मिथ मैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में जरूर से ट्राई कर लूंगा। जो मिथ आप लोगों ने पिछले वीडियो में कमेंट किए थे वो भी, और न्यू वीडियो में जो कमेंट करोगे वो भी। और गाइस आपको ये कमेंट करके बताना है, अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा होगा तो आपको एक चीज़ देखने को मिला होगा, वो क्या चीज़ है आप लोग कमेंट करके बताना कि क्या चीज़ आपको वीडियो में देखने को मिला है अलग से। तो गाइस अब बात कर लेते हैं कि हमारे Indian bike driving three D game का न्यू अपडेट कब आएगा। गाइस जितनी चीज़ें देखने को मिलेंगी न्यू अपडेट में उन सभी के बारे में मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया। अब आपको बताते हैं कि गेम का अपडेट आपको कब देखने को मिलेगा। तो गाइस आपको बता दें कि तीस को अपडेट करेंगे, फिर आपको अपडेट उसको प्ले स्टोर चेक वेक करेगा, उसके बाद फिर न्यू ईयर पर आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा। न्यू ईयर यानी कि एक तारीख को आपको अपडेट कितने टाइम में देखने को मिलेगा वो आपको बता दे तो अपडेट आपको 12 से लेकर के 3 बजे के बीच में देखने को मिल सकता है। तो गाइस आज की वीडियो यहीं तक। अगर रोहित गेम स्टूडियो कोई न्यू गेम प्ले वगैरह सेंड करते हैं तो वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। अभी रोहित गेम स्टूडियो ने न्यू गेम प्ले सेंड नहीं किया है क्योंकि वो वर्क कर रहे हैं, अभी हमारी निसान जीटीआर कार को गेम में ऐड कर रहे हैं। जैसे वो ऐड हो जाएगी फिर हमें गेम प्ले देंगे तो हम आप लोगों को वो गेम प्ले दिखा देंगे। तो गाइस आज की वीडियो को रखते हैं यहीं तक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, tata and bye bye.